Hey guys welcome back to my channel Tumpa's kitchen and vlog. तो देखिए हरा हरा साग लेकर आ गई हूँ बाज़ार से। तो अच्छे से इसको धोना है। तो साग अच्छे से धो लेना है क्योंकि इसमें बाली होता है और बहुत धूल मिट्टी रहता है तो अच्छे से धो लिया है। और चलो कढ़ाई में बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया है, देख ही रहे हैं आप। और इसको अच्छे से उतार के पानी फेंक देना है। और अभी इसमें कढ़ाई में ऑयल, थोड़ा सा ऑनियन और गार्लिक, हरी मिर्च और सूखा मिर्च डालकर इसमें डाल देंगे पूरा बॉईल किया हुआ साग और अच्छे से इसको मैश करके भून लेंगे। तो गाइस क्या साग है आपको पता चला? चलो मैं ही बता देती हूँ। ये है sarson ka saag. आप लोग जानते हैं सरसों का साग बहुत कुछ देकर बनाते हैं, तो मैं सादा सीधा बना रही हूँ। sarson ka saag और मक्के की रोटी खाते हैं सब। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ हम लोगों का बंगाली स्टाइल का साग राइस के साथ खाने के लिए। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आप ऐसे भी करके खाइए, अच्छा लगेगा। और साथ में भी है लौकी। लौकी का सब्ज़ी हम लोग बंगाली लोग चिंगड़ी मच्छी से खाते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, बन के तैयार। बहुत ही टेस्टी लगता है। जीरा फोड़न और चिंगड़ी मच्छी डालकर उसमें लौकी डाल दिया है, सूखा मिर्च और हरा मिर्च डाल के तो बन गया लौकी का सब्ज़ी और sarson ka saag. गर्मा गर्म राइस के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। तो I hope कि आप लोगों को अच्छा लगे वीडियो, तो शेयर करना, बहुत बहुत कमेंट करना और कैसा बना है ज़रूर बताना। आप लोग घर में एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो चलो थाली तो तैयार हो गया है, अभी खाना है। और अच्छा लगे तो एक बार घर में ज़रूर ट्राई करना गाइस। ये वाला रेसिपी बहुत ही टेस्टी होता है, राइस के साथ खाने के लिए बहुत ही मज़ेदार है, रोटी नहीं लगेगा। कभी-कभी जो लोग राइस पसंद करते हैं वो लोग सरसों का साग ऐसे भी बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है और हम्म, यम्मी भी है। साग खाना तो सेहत के लिए कितना सेहतमंद है आप लोग जानते हैं। तो देखिए मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो अभी मैं खा रही हूँ चिंगड़ी मच्छी के साथ लौकी का सब्ज़ी बना लिया है। बाज़ार गई थी तो थोड़ा सा चिंगड़ी मच्छी लाया था तो बना लिया। तो बाय बाय।